Belarus किस तरह की कंट्री है और क्या हमें जहाँ jobs मिल सकती हैं और किस तरह की हमें जहाँ jobs मिलेंगी और सैलरीज क्या होंगी और वीजा लगने में कितने पैसे लगते हैं और कितना टाइम लगता है, इन सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक देखिए बिना स्किप किए हुए, जो आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिल सके। नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel dream life. मैं आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और आपका ज्यादा समय ना लेते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम कंट्री की बात करें तो Belarus एक काफी ब्यूटीफुल कंट्री है और जो Belarus की कैपिटल सिटी है वो है मिन्स्क। उसके बाद अगर हम लैंग्वेज की बात करें कि Belarus में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है तो वो है बेलारूसियन और उसके साथ साथ रशियन लैंग्वेज भी बोली जाती है। करेंसी की बात करें कि Belarus में कौन सी करेंसी चलती है तो वो है बेलारूसियन रूबल। और आज के टाइम में अगर हम एक बेलारूसियन रूबल को indian करेंसी में कन्वर्ट करें तो वो 32 के आसपास रह रही है, 32 से 35 के आसपास आप बोल सकते हो। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि जो Belarus country है ये यूरोप शेंजन कंट्रीज में नहीं आती, जो यूरोप की जो शेंजन एरिया है उसमें नहीं आती। Belarus से अगर आपको किसी और कंट्री में जाना है तो आपको वीजा लेने की जरूरत पड़ेगी। तो उसके बाद अभी हम बात करते हैं कि Belarus के साथ और कौन कौन सी कंट्रीज के बॉर्डर्स लगते हैं, तो वो है पोलैंड, लिथुआनिया, लातविया, रशिया और यूक्रेन। जो जो सभी कंट्रीज हैं इनके बॉर्डर लगते हैं Belarus के साथ। आज से कुछ टाइम पहले काफी सारे जो लोग थे वो Belarus के रास्ते पोलैंड में इंटर हुए थे इलीगल वे से, जिसे हम डोंकी भी बोल देते हैं। वो इस तरह से Belarus के रास्ते पोलैंड जाते थे। उस टाइम ये काम चलता था, जो बॉर्डर थे वो इतने हार्ड नहीं थे, तो उस टाइम जो काफी सारे जो लोग थे वो इलीगल वे से बॉर्डर क्रॉस करके पोलैंड में इंटर होते। तो उनकी जो डोंकी शुरू होती थी वो कुछ इस तरह से शुरू होती थी कि रशिया में जो मॉस्को सिटी से शुरू होती थी, मॉस्को से फिर वो आते थे Belarus में और Belarus से वो बॉर्डर क्रॉस करके फिर पोलैंड में इंटर होते थे। काफी सारे जो मेरे भाई हैं उनको पता होगा, जो इस रास्ते गए हैं या उनको कोई जानने वाला गया हुआ है तो उनको पता होगा जी काफी टाइम पहले जे काम चलता था, जे रास्ता भी लोग यूज करते थे इलीगल वे से इंटर होने के लिए यूरोप शेंजन में। तो अभी हम वापस आते हैं अपने टॉपिक पे कि कौन कौन सी jobs हैं वो Belarus में हमें मिल सकती हैं और उनकी सैलरीज क्या होंगी। अगर हम jobs की बात करें तो काफी सारी jobs हैं, अलग अलग टाइप की jobs आपको मिल सकती हैं Belarus में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मिड क्लास jobs की, हम हाई प्रोफेशनल jobs की बात नहीं करेंगे, जैसे डॉक्टर या इस तरह की jobs की हम बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे जो मिड क्लास jobs आती हैं, जैसे आप बोल सकते हो कंस्ट्रक्शन लाइन में आपको jobs मिलेंगी, फार्म में आपको जॉब मिलेंगी और फैक्ट्रीज में आपको काम मिलेंगे। तो काफी सारे जो काम है आपको क्लीनर की jobs मिल सकती है फैक्ट्रीज में और लोडिंग अनलोडिंग के काम आपको मिल जाएंगे। कंस्ट्रक्शन लाइन में जितने भी काम होते हैं, जैसे आप बोलो कंस्ट्रक्शन लाइन में आते हैं, मैसन का काम होता है, फिर इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर और कारपेंटर का काम होता है, ये सभी काम आपको मिलेंगे। और उसके साथ जो फार्म वर्क होते हैं, खेती बाड़ी के जितने भी काम होते हैं, वो भी सब आपको इस कंट्री में मिलेंगे। उसके बाद बात आती है कि सैलरीज क्या मिलेंगी। तो आपको मैं एक बात पहले ही क्लियर कर दूं कि जो आपकी सैलरीज होंगी वो आपके काम पे डिपेंड होंगी। आपका किस तरह का काम है, क्या आप ओवर टाइम कर रहे हो, आपकी कंपनी आपको क्या ऑफर कर रही है, तो ये सभी बातों के ऊपर डिपेंड करती है आपकी सैलरी। तो लेकिन मैं आपको एक आइडिया दे देता हूं कि जो स्टार्टिंग में आपकी सैलरी लगेगी belarus में वो क्या सैलरी होगी। जो भी जितनी भी आपको मैंने jobs बताई है, जो मिड क्लास जितनी भी jobs हैं उनमें आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी है वो क्या होगी, तो वो 600 यूरो से लेके 700 यूरो तक आपकी सैलरी लग जाएगी स्टार्टिंग में। तो इतने पैसे आप शुरू में कमा सकते हैं। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस होगा, जैसे जैसे आपको ज्यादा टाइम हो जाएगा काम करते हुए, तो आपकी जो सैलरी है वो भी जरूर बढ़ेगी। और इसके साथ साथ अगर आपकी कंपनी अच्छी है, वो आपको ओवर टाइम प्रोवाइड करवाती है और अच्छे से आप ओवर टाइम करते हो तो आपकी जो सैलरी है वो और बढ़ जाएगी। जैसे जैसे आप काम करोगे, ओवर टाइम करोगे, तो आपको जो ओवर टाइम है वो भी प्लस हो जाएगा आपकी बेसिक सैलरी में। तो आप बोल सकते हैं कि आप 800-900 यूरो तक आप कमा सकते हो। थोड़ी सी जो आपकी सैलरी है वो ऊपर नीचे हो सकती है, जो डिपेंड करता है। मैंने जैसे आपको पहले भी बताया है कि जी आपके काम पे डिपेंड करता है, कंपनी पे डिपेंड करता है, आपको वो ओवर टाइम देती है या नहीं देती। तो ये सभी बातें मिला के फिर आपकी जो फाइनल जो आपकी सैलरी होगी वो आपको मिलेगी। तो जो सैलरी है वो थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है। मैंने आपको आइडिया दे दिया है कि ये 700 से लेके 800-900 यूरो तक आप अर्न कर सकते हैं। तो अभी आपके मन में अगला सवाल आ रहा होगा कि जो belarus का Work Permit है वो लगने में कितना टाइम लगेगा। तो मैं आपको बता दूं कि जो अगर आप belarus का Work Permit अप्लाई करते हो आज के टाइम में, तो आप मान के चलो कि 3 मंथ से लेके 5 मंथ तक जो आपका टाइम लग सकता है। हो सकता है कि थोड़ा सा कम या ज्यादा भी लग सकता है, लेकिन मैंने आपको एक आइडिया दे दिया है कि 3 मंथ से लेके 5 मंथ तक आपके लग सकते हैं। तो आप अगर इतना वेट कर सकते हैं तो फिर आप इस कंट्री के लिए अप्लाई जरूर करें। अभी जो आपके मन में अगला सवाल आ रहा होगा कि वीजा लगने में कितने पैसे लगते हैं, तो मैं आपको एक आइडिया दूंगा इसके बारे में भी कि आपका जो वीजा लगने में कितने पैसे लगेंगे। अगर आप belarus के लिए Work Permit अप्लाई करते हैं तो मैं आपको एक आइडिया दे देता हूं कि अगर आप किसी एजेंट के थ्रू अप्लाई करते हैं तो फिर कितने पैसे लगेंगे, लेकिन अगर आप खुद अप्लाई करते हैं तो फिर कितने आपके पैसे लगेंगे। मैं आपको बताता हूं कि अगर आप खुद से अप्लाई करते हो, खुद से आप अप्लाई करते हो, अगर आपका कोई जानने वाला वहां है और वो आपको Work Permit सेंड कर देता है, आपको Work Permit मिल जाता है, फिर आपकी नहीं आप जो डॉक्यूमेंटेशन है वो खुद करके अगर आप फाइल सबमिट करते हो तो उसके बाद जो आपके पैसे हैं वो काफी कम लगे। तो इस सिचुएशन में जो आपके जो खर्चा आएगा वो 2 लाख से लेके 3 लाख के अंदर अंदर आपका सारा काम हो जाएगा। और उसके बाद अभी हम आते हैं कि एजेंट कितने पैसे ले रहे हैं इस कंट्री के लिए, belarus के जो Work Permit के लिए एजेंट कितने पैसे ले रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो हर एक एजेंट है उसका अपना अपना चार्जेस है, वो अलग अलग तरीके से पैसे लेते हैं। काफी सारे एजेंट कम भी पैसे लेते हैं और कुछ ज्यादा भी लेते हैं। तो मैं आपको एक आइडिया दे देता हूं कि जो belarus के Work Permit के लिए आज के टाइम में जो रेट चल रहा है एजेंट का वो चार लाख से शुरू हो जाता है। चार लाख से लेके वो छह सात लाख तक आपसे ले सकते हैं। तो इतने पैसे आपसे वो ले सकते हैं। तो जो थोड़ा सा जो रेट है वो ऊपर नीचे हो सकता है। कुछ एजेंट हो सकता है कि आपसे कम पैसे ले या ज्यादा ले। आपको मैंने एक आइडिया दे दिया है कि चार लाख से लेके छह से सात लाख तक आपके लग सकते हैं। और अभी आपके मन में जो अगला सवाल आ रहा होगा कि वीजा लगने के चांसेस कितने होते हैं, कि वीजा जो सक्सेस रेट है वो क्या चल रहा है, अगर हम work permit अप्लाई करते हैं तो क्या हमारा वीजा लगेगा या नहीं लगेगा, या हमारा टाइम और पैसे दोनों खराब हो जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जो वीजा लगने के चांसेस है वो काफी अच्छे चल रहे हैं। आज के टाइम में आपका जो वीजा लगने के चांसेस है वो 90 से लेकर 95% तक चांसेस है कि आपका वीजा लगेगा। लेकिन वीजा लगने के जो चांसेस होते हैं ये काफी सारी बातों पे डिपेंड करते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी जेन्युइन होने चाहिए। जो जिस भी प्रोफाइल में आप अप्लाई कर रहे हो वो उस चीज का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, उस काम में आपको अच्छे से एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर सब कुछ आपका जेन्युइन है तो फिर आपका जो वीजा है वो ऑब्वियसली लगेगा। और मैं आपको अपनी हर वीडियो में रिपीट करता हूं कि आपको जो डॉक्यूमेंट है वो हमेशा ही आपको ओरिजिनल ही लगाने चाहिए, क्योंकि अगर आप फेक डॉक्यूमेंट्स लगाओगे तो आपका जो चांसेस हैं वीजा लगने के वो काफी कम हो जाते हैं और इस वजह से आपका जो टाइम है और पैसे दोनों खराब हो सकते हैं। तो मैं आपको इसलिए हर बार बोलता हूं कि अपने जो डॉक्यूमेंट है वो हमेशा आप जेन्युइन और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही लगाएं। और उसके बाद जब आप इस कंट्री में पहुंच जाते हो और आप अपना काम शुरू कर देते हो तो वहां जाके आपको टीआरसी मिल जाती है, जिसे हम टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड भी बोल देते हैं। तो वो आपको एक साल का आपको शुरू में मिल जाता है। उसके बाद जैसे जैसे आप काम करते हो एक साल बाद वो रिन्यू हो जाता है। एक एक साल का जो आपको टीआरसी कार्ड है वो मिलता रहता है। तो आप अगर belarus में जाना चाहते हैं, वहां जाके काम करना चाहते हैं तो जी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप अपने अप्लाई कर सकते हैं, जो वीजा है वो अप्लाई कर सकते हैं belarus के लिए। आपके जो वीजा लगने के चांसेस है वो काफी हाई हो सकते हैं। तो ये थी आज की इंफॉर्मेशन belarus country के work permit के बारे में। मुझे उम्मीद है कि जो वीडियो है वो आपको जरूर इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ऐसी ही जो इंफॉर्मेटिव वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहेंगी। और अगर आपका कोई और सवाल होता है जिसका आंसर आपको वीडियो में ना मिला हो तो आप वीडियो के नीचे हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और हमें कमेंट करके जरूर सजेस्ट करें कि आपको नेक्स्ट वीडियो में किस तरह की इंफॉर्मेशन चाहिए। आप पर्सनली हमें Instagram पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। Instagram की जो डिटेल्स हैं आप देख सकते हैं, आपको वीडियो के ऊपर भी मिल जाएंगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएंगी। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं किसी और वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ।